नमस्कार, जय जोहार। साथियों, जागो पंच में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, जागो पंच लगातार आपके लिए अंधविश्वास और पाखंड को ख़त्म करने के लिए प्रयास में लगा रहता है और साथ ही हमारे समाज में व्याप्त कुरीतियों के प्रति भी जागो पंच सजग और आपको जागृत करने के लिए लगा हुआ है। इसी संदर्भ में आज मैं आपके लिए लेके आया हूं हमारे समाज, यानी हमारे समाज यानी इन द सेंस कि हमारे हिंदू समाज में एक जाति प्रथा नाम की बहुत भयंकर कुरीति है। लेकिन इस कुरीति के बारे में क्या कहा है डॉक्टर अंबेडकर ने भी इसके लिए कहा है कि जातियों को खत्म होना चाहिए, जब तक जातियों का नाश नहीं होगा तब तक हमारे समाज और हमारे देश का उद्धार नहीं हो सकता। तो इस विषय में डॉक्टर अंबेडकर ने अकेले ही नहीं कहा है। आज मैं आपको ऐसे दस महापुरुषों के नाम बताऊंगा जो ब्राह्मण समाज से भी आते हैं और देश के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं और कुछ ऐसे विचारक और लेखक हैं जिन्होंने, जिनके नाम आते ही इस विषय में आप चौंक जाएंगे, क्या इन्होंने ऐसा कहा था। तो साथियों, आज मैं दस विचारकों के नाम बताऊंगा, जो दस विचारक जिन्होंने कहा कि जातियां खत्म होनी चाहिए, नहीं तो हमारे देश का नुकसान होगा, हमारा देश पतन की ओर जाएगा। तो साथियों, चलते हैं, हम बात करते हैं कौन से ऐसे दस विचारक हैं। और मैं सबसे पहले आपको ये बता देना चाहता हूं कि मैंने इस जो आज का ये वीडियो है इसको मैंने लिया हुआ है हिंदू जाति का उत्थान एवं पतन नामक पुस्तक से, और इसके लेखक हैं रजनीकांत शास्त्री जी। तो इन्होंने शीर्षक जो दिया हुआ है, जाति पाति के विरुद्ध हिंदू नेताओं की सम्मतियां, यानी जाति पाति को खत्म करने के लिए जो हिंदू नेता थे वो खत्म करना चाहते हैं, और क्यों खत्म करना चाहते थे वह आप सभी को आगे दस विचारकों के लेखों से पता चल जाएगा। तो साथियों, आइए चलते हैं उसकी ओर। सबसे पहला हम नाम लेंगे स्वर्गीय सर रविन्द्रनाथ ठाकुर जी का। यदि हिंदू धर्मोन्मत्त विधर्मियों के घातक आक्रमणों से अपनी रक्षा करना चाहते हैं तो उन्हें जाति पाति का सर्वथा त्याग करके अपने को संगठित करना होगा। तो साथियों, रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ का टैगोर हमारे देश का बच्चा बच्चा जानता है, क्योंकि रविंद्रनाथ टैगोर से ही हमारे देश की शुरुआत होती है। यानी जन गण मन अधिनायक जय है, है ना। तो ये किसने दिया? रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया। तो साथियों, यहां पर सबसे बड़ी बात देखने वाली बात है कि ये जन गण मन कैसे बनेगा। ये तभी बनेगा जब हम एक दूसरे से स्वस्थ चित्त से मिल रहे होंगे। ये चित्त नहीं होगा कि अगला कह रहा है कि मैं श्रेष्ठ जाति में पैदा हूं और दूसरा कह रहा है बेचारे को उस निगाह से देख रहा है कि वो अछूत है, उसके घर पानी पीने लायक नहीं है। तो ये देश बनेगा? इससे हम बाहरी आतताइयों से लड़ सकते हैं कि यहां तो लड़ तो हम अपनों से रहे हैं। तो ऐसा करने वाले अपने देश की अवनति कर रहे हैं, ऐसा सर्व ये कह रहे हैं रविन्द्रनाथ टैगोर भी। और आगे चलते हैं, अगला आते हैं हमारे स्वर्गीय पंडिला पंडित मोतीलाल नेहरू। जब तक जाति पाति का नामो निशान मिटा नहीं दिया जाता तब तक भारतवर्ष संसार के सभ्य राष्ट्रों में अपना उचित स्थान नहीं ले सकता। आज पानी पी पी के नेहरू को गाली देने वाले ये भाजपा वाले, पानी पी पी के इनकी पार्टी पूरी हर बात में नेहरू को गाली देने का काम करती है। अब देखिए यहां पंडित जवाहरलाल नेहरू के पिता क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि जब तक जातियों का नामो निशान मिट नहीं जाता तब तक सभ्य देशों में हमारा नाम नहीं आता। फिर आगे चलिए, अब उन्हीं पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात कर लेते हैं कि जिनको भाजपा हर आह में पंडित जवाहरलाल नेहरू निकलते हैं उनके। तो देखिए क्या कह रहे हैं नेहरू जी, भारतवर्ष में जाति पांति प्राचीन काल से चाहे कितनी उपयोगी क्यों ना रही हो, पर इस समय सब प्रकार की उन्नति के मार्ग में यह बड़ी बाधा और बनावट बन रही है। हमें इसको जड़ से उखाड़ अपनी सामाजिक रचना एक दूसरे ढंग से करनी होगी। फिर अगला, आपने नेहरू के बारे में तो जान लिया, क्योंकि नेहरू के बारे में सबसे ज़्यादा जानना जरूरी इसलिए था कि आप सभी को एक ही दो दिन बीतता है और नेहरू के ऊपर दोषारोपण आ जाता है, तो नेहरू के बारे में उनके विचार जान लीजिए कि वह भी चाहते थे कि समाज में समानता और भाईचारे की भावना आ जाए। फिर आगे चलते हैं, श्री विनायक दामोदर सावरकर, जो एक सावरकर थे हमारे देश में, और ये दूसरे सावरकर हैं। शुद्धि छूत-छात के द्वारा हमें स्वराज मिल गया है, पर इसे एक वास्तविक तथा स्थायी स्वराज तभी बना सकेंगे और संसार के सम्मुख हम अपने को इसके लिए योग्य तभी सिद्ध कर सकेंगे जब हम आपस का भेदभाव दूर कर और भूखी तथा नंगी प्रजा को अन्न वस्त्र आदि को के द्वारा सुखी बनाकर सभी को एकता के सूत्र में बांध सकेंगे, अन्यथा नहीं। और अब आप सभी देखिए, और निवारण और संगठन इत्यादि इस प्रकार के उद्देश्य एक ही वाक्य के अंदर पाए जाते हैं। जाति पाति का झंझट तोड़ दो, ये सावरकर कह रहे हैं। अब आइए अगले जो हमारे विचारक हैं, हमारे देश के जो चिंतक हैं, वह क्या कह रहे हैं। श्री राजा खलक सिंह जूदेव बहादुर, खनिया घाना राज्य। मेरा ये पक्का विचार है कि जन्ममूलक जाति पाति और छुआछूत जैसी कुरीतियों के रहते हुए हिंदू जाति कभी उन्नति नहीं कर सकती है। आप साथियों यहाँ पर देख रहे हैं, यह भी हमारे देश के विचारक हैं। और ये कब के विचारक हैं? जब हम आज़ाद हुए थे। ये आज के नहीं हैं। जब हम आज़ाद हुए थे तब से ये लोग चाह रहे हैं। और वो कौन लोग हैं जो नहीं चाहते हैं कि हम आज़ाद हों, यानी स्वतंत्रता, समानता, भाईचारा हमारे अंदर आए और हम एकजुट होकर अपने देश की उन्नति के लिए विश्व में अपने देश का वो स्थान स्थापित कर सकें और देश पूरे विश्व को संदेश दे सकें कि हमारे यहाँ तैंतीस कोटि के देवी देवता हैं जिसकी वजह से हम ये उन्नति कर रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ सभी देवी देवता अवतार लिए हैं, सभी देवता आए हैं, तो हम हमसे बड़ा मानवीय कोई दूसरा हो नहीं सकता। क्या ऐसा यहाँ इस देश में हो सकता है? नहीं, क्योंकि ये जो देवी देवता लाए गए हैं ये केवल केवल झूठ और प्रोपोगंडा है। यदि होता तो यहाँ पर सभी लोग एक दूसरे के समीप, एक दूसरे के करीब, एक दूसरे से समानता और भाईचारे का व्यवहार करते। तो आगे चलते हैं, हम छठे विचारक को लेते हैं जो कह चाहते थे कि हमारे देश में जाति पाति की व्यवस्था खत्म हो जाए। श्री भगवान दास जी एम ए काशी, ये काशी के हैं। वर्तमान काल में जाति प्रथा जिस रूप में प्रचलित है उसका एकांत रूप से विनाश करना ही होगा। अगर भारत की जनता को नया जीवन प्राप्त करना है तो उसे वर्ण भेद के वर्तमान रूप को मिटा देना होगा, क्योंकि वह उन्नति के सभी भागों में भयंकर रूप से बाधा उत्पन्न कर रहा है। और अब सातवें जो विचारक हैं स्वर्गीय गणेश शंकर विद्यार्थी, मेरा पूर्ण विश्वास है कि जाति पात के जंजाल के टूटे बिना हिंदुओं का उद्धार नहीं। तो आप समझ सकते हैं हिंदुओं के उद्धार की बात हो रही है, हिंदुओं के उत्थान की बात हो रही है, और हिंदू जाति पाति को सिर पर लेकर अपने देश को पतन की ओर ले जाना चाहता है। हिंदू पतन की ओर जाने के लिए तैयार है, क्योंकि उसमें एक जाति जो पैदाइशी है वह अपने आप को श्रेष्ठ बना रही है, श्रेष्ठ कह रही है कि उस वो तो श्रेष्ठ जाति में ही पैदा है, उसकी जाति में ही तो भगवान पैदा है, उसकी जाति में तो भगवान भी पैर छूते हैं आकर, उसकी जाति वालों के चरण वंदना करते हैं और उसका आदेश लेते हैं। तो कैसे इस देश की तरक्की होगी जब तक अपने ही जब भेदभाव करते रहेंगे, अपने ही जातियों के आधार पर एक दूसरे को नीचा बताते रहेंगे, तो कैसे देश तरक्की करेगा, कैसे हम तरक्की करेंगे, हम उन्नति करेंगे, जब हम आप, आपसी सद्भाव ही नहीं रहेगा। यानी एक गाड़ी के चार पहिए हैं, अब उसमें से एक पहिया कहने लगे, अबे तू मेरे से ज़्यादा च-, कम चलता है, तू मेरे से ज़्यादा ज्ञानवान है क्या, तू मेरे से छोटा है, तो क्या गाड़ी चल सकती है क्या? या एक गाड़ी में चाहे एक पहिया पीछे छोटा लगा दो तो क्या वो गाड़ी चल सकती है क्या? सबको बराबर रखना पड़ता है, तभी गाड़ी अपने निरंतर गति में चल सकती है। लेकिन हमारे समाज के ये श्रेष्ठ जाति वाले ये बातें नहीं समझते, क्योंकि वह स्वयंभू श्रेष्ठ हैं। भले ही उनकी श्रेष्ठता यहां सिद्ध होती हो कि जो पुराणों में और ग्रंथों में लिखा गया है, आज उसके आधार पर भले ही वो चंडाल हों, लेकिन वो उसी जात में पैदा है जिसकी वजह से वो श्रेष्ठ है। आगे चलते हैं, हम लेते हैं आठवें जो विचारक थे जो हमारे समाज के और जाति व्यवस्था को खत्म करना चाहते थे, स्वर्गीय स्वामी श्रद्धानंद। मैंने अपना यह नियम बना लिया है कि किसी ऐसे विवाह संस्कार में सम्मिलित ना होऊंगा और ना उस जोड़े को आशीर्वाद दूंगा जिसमें जाति पाति का बंधन ना तोड़ा गया हो। ये देखिए, ये सबसे बड़ी बात है। अगर हम जाति बंधन को तोड़ देते हैं तो हम एक दूसरे के करीब आते हैं और हम में एक दूसरे के प्रति सद्भाव की भावना स्वतः ही उत्पन्न हो जाएगी, क्योंकि हमें पता लग जाएगा कि हमारा फला जाति वाला हमारा भाई रिश्तेदार है, और कौन सा रिश्तेदार, हमारे मामा का, हमारे ननिहाल पक्ष का, तो कहाँ से भेदभाव आएगा? अपने आप समा मतलब सद्भाव उत्पन्न हो जाएंगे हृदय से। फिर आगे चलते हैं, स्वर्गीय लाला लाजपत राय, इनका नाम भी हमारे जो पुस्तकें पढ़ाई जाती हैं इनका नाम आता है, और हमारे समाज के लगभग लगभग मैं जानता हूँ पंचानवे प्रतिशत लोग जो शिक्षित हैं वो लाला लाजपत राय को जानते हैं। और लाला लाजपत राय जी क्या कह रहे हैं? जाति पाति हिंदू धर्म का सबसे बड़ा कलंक है। ब्राह्मण और अब्राह्मण, जाट और गैर जाट और नाम मात्र ऊंच नीच जातियों के वैमनस्य का यही मूल कारण है। इसने अछूतपन को जन्म दिया है। जब तक हिंदू जाति पाति की बेड़ियों से मुक्त नहीं होते तब तक उनका एक जाति बनना असंभव है। यानी एक जाति मतलब कैसे बनेंगे हम? हिंदू कब बनेंगे हम? हिंदू तब हम बनेंगे जब हम आपस में आपसी सद्भाव, हमारा भाईचारा बना रहेगा, समानता बनी रहेगी। अब यहां पर हम हिंदू कैसे बन जाएं? हमको पता है कि हमारी जाति क्या है। हमारी जाति क्या है? मैं यादव हूं। दूसरा क्या है?
वो मेरे से छोटी जाति में है और वो उससे फिर आगे जाए वो छोटी जाति में है, और इधर मेरी तरफ वो मेरे से ऊंची जाति में है और उधर वो ऊंची जाति में है। मतलब ये जो जातियों का पिसाव है, यह कभी हमें एक जाति बनने देगा, कभी हिंदू बनने देगा, कभी नहीं बनने देगा। हम हिंदू नहीं बन सकते। हम हिंदू तब बनेंगे जब हम सभी जातियों के बंधन को तोड़ लेंगे। अभी तो हम यादव हैं, अभी तो हम मौर्य हैं, अभी तो हम पटेल हैं, अभी तो हम जाटव हैं, ऐसी भावनाएं हैं हमारे अंदर। जब ये भावनाएं खत्म हो जाएंगी, इन्हीं भावनाओं को तोड़कर हम हिंदू बन सकते हैं, अन्यथा हिंदू नहीं बन सकते। ऐसा हमारे अब तक नौ विचारकों ने कह दिया। अब आते हैं हम दसवें विचारक पर, विश्वबंध महात्मा गांधी, जिसके बारे में आपके सबके नोटों में बेचारे छपे हुए हैं। ये भी क्या कह रहे हैं ये भी जान लीजिए। जाति पाति तोड़क विवाह आपत्तिजनक नहीं है, शूद्र पुरुष ब्राह्मण स्त्री से विवाह कर सकता है। तो साथियों, ये बड़ी मज़ेदार बात है। अब आप देखिए, महात्मा गांधी जी ऐसा कह रहे हैं और महात्मा गांधी को ही लोग स्वीकार नहीं करते, क्योंकि वो इस तरह की बात कह दिए कि जो श्रेष्ठ जाति में पैदा है वह अपने शूद्र कैसे उससे विवाह कर लेगा। अरे जब नहीं कर पाएगा तो कैसे हिंदू बन पाएगा? हिंदू है ही नहीं वो, वो तो दूसरे धर्म का हो गया। फिर यही सारी चीजें हैं जो समाज में हमें एक दूसरे से अलग करती हैं, और अगर यही भावनाएं हमारे समाज में आ जाती हैं तो निश्चित तौर पर हम हिंदू बनने में कतई गुरेज ना करेंगे और शहर से आगे बढ़ के हम सीना ठोक के कहेंगे हम भी हिंदू हैं और आपसे कट्टर हिंदू हैं। अभी तो हमारे हिंदुत्व पे अछूतपन, छोटी जाति का टैग लगा हुआ है, और ये टैग कोई दूसरा धर्म वाला हम पे नहीं लगाता, ये हमारे ही धर्म वाला हम पे लगा दे रहा है। सबसे बड़ी बात ये है। फिर आगे चलते हैं, डॉक्टर मुंजे क्या कह रहे हैं, अंतरजातीय विवाह द्वारा ही हम जाति पाति को मिटा सकते हैं। ये एडिशनल हैं, दस के ऊपर ये हमारे विचारक हैं। स्वामी सत्यदेव कह रहे हैं, जाति पाति को दीवारों को गिराकर गिरा दो, फूट के कारण को मिटा दो, तभी वास्तविक संगठन हो सकेगा। श्री सियाई चिंतामणि जी कह रहे हैं, वर्ण व्यवस्था मनुष्य की बनाई हुई है, यह ईश्वर की ओर से कदापि नहीं हो सकती। जातीय भाव जो इसकी कृपा से हमारे हृदय में जम गए हैं, लानत के योग्य हैं। आज इस बात की आवश्यकता है कि इस इसका खूब विरोध किया जाए। निसंदेह इस घातक प्रथा ने हमारी उन्नति को बहुत दूर पीछे फेंक दिया है। मेरा दृढ़ विश्वास है कि हिंदुओं के इस भेदभाव के कारण हम पूरा पूरा प्रयत्न करने पर भी पूर्ण और अस्थायी स्वतंत्रता स्वराज प्राप्त नहीं कर सकते हैं। फिर आगे सर पीसी राय, जब तक जन्ममूलक जाति भेद का अंत ना होगा और वर्ण व्यवस्था गुण कर्मानुसार ना मानो जाएगी तब तक देश स्वतंत्र नहीं हो सकता है। जाति पाति के कृत्रिम भेदभाव हमारे देश की उन्नति के मार्ग में बाधा है, सिद्ध हो रहा है। इसके लिए इसे शीघ्र दूर कर देना चाहिए। आप सभी को ये विचार जो है डिस्क्रिप्शन में भी मिलेंगे, पूरा का पूरा जो ये लेखकों के विचार हैं और हमारे समाज के विचार हैं और हमारे जो ये प्रधानमंत्री नेहरू के विचार हैं और उनके पिताजी मोतीलाल जी के विचार हैं, ये सारे के सारे आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेंगे। आप यही जो किताब में लिखा हुआ है हूबहू ऐसे ही किताब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सर हरि सिंह गौड़, जाति पांति हिंदुओं की एकता और उन्नति में रुकावट है। इस हानिकारक जाति पांति के विरुद्ध नवयुवकों को आंदोलन करना चाहिए। यानी जाति को खत्म करने की सबसे बड़ी जिम्मेदारी हमारे नवयुवकों के ऊपर है। स्वामी रामतीर्थ भी क्या कह रहे हैं, देश और धर्म तुमसे आशा करता है कि जाति पाति के अत्यंत कठोर नियमों को तुम ढीला कर डालोगे, भातृभाव के प्रकाश के लिए तुम कड़े वर्ण भेदों को नियंत्रित कर दोगे। अब पंडित संतराम जी बीए ये क्या कह रहे हैं, जाति पाति ने शुद्धि संगठन और दलितोद्धार की चेष्, सभी चेष्टा को विफल कर दिया है। जब तक जाति पाति है ये तीनों बातें असंभव हैं। हिंदू समाज के सभी सच्चे हित चिंतक नेता इस बात को मुक्त कंठ से स्वीकार करते हैं। महाशय देवराज क्या कह रहे हैं, प्रधान कन्या महाविद्यालय जालंधर के, जाति पाति के अयोग्य बंधनों ने हमें ऐसा अभिमानी, आलसी और कर्महीन बना दिया है कि हम मनुष्य कहलाने के भी योग्य नहीं रहे। यह कुप्रथा तोड़ने योग्य ही है। फिर नारायण स्वामी क्या कह रहे हैं, जाति यानी कि अब जाति पाति का बंधन हिंदू जाति के लिए कलंक का टीका है, इसे सारी जाति को छिन्न भिन्न कर रखा है। हिंदू जाति में परस्पर घृणा और द्वेष का प्रचार इनकी कृपा का फल है। इसलिए आर्य जाति की उन्नति इस बंधन के तोड़ने पर ही अवलंबित है। और अब दो विचारक और बचे हैं, इनका भी बता दें। मालीराव जयकर जी कह रहे हैं, एक बात जो हमने स्वराज संग्राम में सीखी है वह यह है कि हमें जाति पाति को सर्वथा मिटाकर जन्म की बड़ाई का त्याग कर देना चाहिए। फिर श्री के नटराजन, वर्तमान जाति शास्त्र, जाति पाति शास्त्र और तर्क दोनों के विरुद्ध है। हिंदुओं की आपस की फूट का यही कारण है, यह राष्ट्रीय भावना के विरुद्ध है। जितना शीघ्र इसमें क्रांतिकारी सुधार होगा उतना ही इस देश का, विशेषकर हिंदुओं का कल्याण होगा। आप सभी ने सुना साथियों, ये हमारे 21 प्रख्यात नेता थे, प्रख्यात विख्यात नेता थे जो हमारे समाज से जाति व्यवस्था को खत्म करना चाहते थे। और आज भी हमारे समाज में ऐसे प्रख्यात विख्यात नेता मौजूद हैं जो जाति व्यवस्था को खत्म करना चाहते हैं, लेकिन एक तरफ जाति व्यवस्था को खत्म करने की बात नहीं करते, दूसरी तरफ इनसे दूसरे धर्म वालों से लोहा लेने की बात की जाती है। ऐसे शातिर लोगों की वजह से आज हमारा देश गर्त की ओर जा रहा है। यदि आज हम जाति व्यवस्था को तोड़ लेते हैं तो निश्चित तौर पर हमसे बड़ा विश्व में, हमसे बड़ी विश्व में कोई दूसरी न शक्ति हो सकती है, ना ही कोई राष्ट्र हो सकता है। तो साथियों, आज का ये वीडियो जो हमारे समाज के प्रख्यात विख्यात नेता हुए हैं, जो जाति व्यवस्था को खत्म करते हैं, उनके विचार आपको कैसे लगे? अच्छे लगे हों तो लाइक करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जो हमारे नए साथी देख रहे हैं, और साथ ही बेल आइकन की घंटी भी दबा लें जिससे हमारा वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। इसी के साथ आपसे मैं विदा चाहूंगा। नमस्कार, जय जोहार।